नमस्कार दोस्तों, आपके अपने vedic astro life YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं मूलांक 8 वाले जातकों का वर्ष 2024 कैसे रहने वाला है। दोस्तों, हम बात करेंगे कि जिनका जन्म 8 तारीख को, 17 को और 26 तारीख को हुआ है, तो उनके लिए ये वीडियो विशेष है। तो दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हैं कि वर्ष 2024 में आपके साथ कौन सी घटना घटित हो सकती हैं, तो आप हमारे वीडियो को ज़रूर देखें और अपने बारे में जानें कि आपके साथ कौन-कौन सी घटना घटित हो सकती है वर्ष 2024 में। आपका करियर कैसा रहेगा, व्यापार कैसा रहेगा और आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, प्रेम जीवन कैसा रहेगा, शिक्षा कैसे रहेगी इत्यादि के बारे में हम बताएंगे। तो दोस्तों, हम बात करेंगे कि 8 अंक के बारे में। 8 अंक जो होता है, तो जैसे कि हमने बताया है कि 8 अंक शनि के है। 2024 में भी शनिदेव आ रहे हैं। जैसे कि दो, दो बार हैं और 4 हैं, तो पूरे को काउंट करेंगे तो 8 हमें प्राप्त होगा, जो कि शनि का अंक माना गया है। तो शनि का अंक माना गया है, तो शनि देव शनि के ही आधिपत्य भी हैं और अधिकार भी जमा रहे हैं वर्ष 2024 में। तो कैसा रहेगा उन जातकों के लिए कि जिनका जन्म 8 तारीख को, 17 को और 26 को हुआ हो। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के बटन पर क्लिक कीजिए ताकि हमारी वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि इसमें कई कई बातें आपको अच्छे से और स्पष्ट समझ में आ सके। तो आइए चलते हैं वीडियो की ओर। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि मूलांक 8 वाले जातकों का वर्ष 2024 में आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो स्वास्थ्य की बात की जाए तो यहाँ पर आपका स्वास्थ्य बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आप यहाँ पर फिट नजर आएंगे। साथ ही नियमित रूप से खाना पीना लेंगे, व्यायाम योगा करेंगे और अपने शरीर पर विशेष ध्यान देंगे। 2024 में अंक ज्योतिष के अनुसार आप यहाँ पर हष्ट पुष्ट भी रहेंगे। जंक फूड, चिकनी वस्तु तथा नशीले पदार्थ का भी सेवन से बचने की कोशिश करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका जो मानसिक स्वास्थ्य है अच्छा रहेगा। बात की जाए कि आपका प्रेम जीवन कैसा रहेगा वर्ष 2024 में, तो प्रेम जीवन की बात की जाए तो मूलांक 8 वाले जातकों का अच्छा रहेगा। जो लोग अविवाहित हैं, अगर आप शादी के बंधन में बंधना चाहते हैं तो यहाँ पर बहुत बहुत ज़्यादा सोच विचार करते हुए नजर आएंगे।
और जो लोग सिंगल हैं, तो अगर आप चाहते हैं कि हम भी किसी नए रिलेशनशिप में प्रवेश करें तो यहाँ पर आपको सफलता मिल जाएगी। अगर आप कोशिश करते हैं किसी पार्टनर के साथ रहना चाहते हैं तो यहाँ पर आप कोशिश करेंगे तो मिल जाएगा आपका, आप नए रिश्ते में जा सकते हैं। बात की जाए कि वर्ष 2024 में मूलांक 8 वाले जातकों की शिक्षा कैसे रहेगी, तो जो छात्र पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आपका भाग्य साथ देगा। वर्ष 2024 में स्थितियाँ अच्छी रहेंगी। तो जो छात्र विदेश में पढ़ाई करना चाहते हैं, बाहर जाकर पढ़ना चाहते हैं, विदेश का मतलब ये नहीं कि आप अमेरिका वगैरह जाएं, घर से बाहर, मतलब आप घर से बाहर पढ़ाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। आपको अच्छे अवसर की प्राप्ति होगी। आप यहाँ पर पढ़ाई को लेकर पूर्ण रूप से समर्पित रहेंगे और अपनी प्रतियोगी परीक्षा में की जो तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। बात की जाए कि मूलांक 8 वाले जातकों का वर्ष 2024 में आपका कार्यस्थल में प्रदर्शन प्रदर्शन कैसा रहेगा, मतलब जहाँ पर आप कार्य करते हैं करियर में कैसा रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर शुरुआती में, करियर की शुरुआत में फिलहाल इतना अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा, बहुत ज़्यादा प्रेशर रहेगा और जो भी समस्या है तो उनका सामना तो करना पड़ेगा। वर्ष 2024 में करियर को लेकर नया अवसर की प्राप्ति होगी, तो यहाँ पर उन जातकों के लिए अच्छा रहेगा जो जातक पहले से ही तैयारी बनाकर चल रहे हैं। और यहाँ पर मूलांक 8 वाले जातकों को अपने करियर के क्षेत्र में काफ़ी ज़्यादा कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी और लगातार कोशिश करनी पड़ेगी। अपने कार्य क्षेत्र से पीछे बिल्कुल भी नहीं हटना है। जिन लोगों की नौकरी नहीं मिल रही है तो तो आप अपने प्रयास को बंद मत करिएगा, क्योंकि आपको थोड़ा सा देरी में मिल सकती है, पर मिलेगी ज़रूर। और जहाँ पर आप काम कर रहे हैं तो काम अच्छा करने की वजह से लोग आपका सराहना भी करेंगे, प्रशंसा भी करेंगे। तो दोस्तों, यदि आप सभी को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए।